नमस्कार दोस्तों, मैं Santosh Patel स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel digital Bhandar पर। यदि आप computer में कुछ नया सीखना चाहते हैं, computer में एक्सपर्ट बनना चाहते हैं, तो हमारे चैनल को subscribe करें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें, जिससे आपको हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन समय पर प्राप्त होता रहे। आज की वीडियो में हम MS Excel का datedif function सीखने वाले हैं। datedif function का मतलब है डेट का डिफरेंस। यदि आपके पास दो डेट हैं और आप दोनों डेट के बीच का डिफरेंस कैलकुलेट करना चाहते हैं तो datedif function का यूज कर सकते हैं। यह काम आप Days Function के माध्यम से भी कर सकते हैं, जिसको हमने अपनी प्रीवियस वीडियो में सीखा था। लेकिन Days Function केवल दो डेट के बीच का जो डिफरेंस होता है वह दिनों में, नंबर ऑफ Days में रिटर्न करता है। यदि आप चाहते हैं दो डेट के बीच का कितना डिफरेंस है मंथ में बताया जाए या ईयर में बताया जाए, तो आप फिर datedif function का यूज कर सकते हैं। datedif का मतलब होता है डेट का डिफरेंस। यदि आपके पास दो डेट हैं और आप दोनों डेट के बीच का जो डिफरेंस है वह दिनों में, महीनों में या सालों में, मतलब कि ईयर्स में यदि फाइंड करना चाहते हैं तो datedif function का यूज कर सकते हैं। इस Function का इंट्रोडक्शन देख लेते हैं क्या होता है। यह Function दो Dates के बीच का डिफरेंस Days में, Months में या फिर ईयर में रिटर्न करता है। यदि आपके पास दो डेट हैं और आपको पता करना है दोनों डेट के बीच में कितने दिन का अंतर है या कितने महीनों का अंतर है या कितने सालों का अंतर है, तो आप datedif function का यूज कर सकते हैं। यह जो Function है इसको यूज करने का सिंटैक्स क्या होता है, आपको इक्वल के साथ datedif function को टाइप करना है। इसमें आपको एक स्टार्ट डेट देनी होती है, फिर एक एंड डेट देनी होती है और यहां पर आपको डिफरेंस की एक यूनिट देनी होती है। डिफरेंस की यूनिट मतलब आप जो डिफरेंस है उसको Days में देखना चाहते हैं, मंथ में देखना चाहते हैं या ईयर में देखना चाहते हैं। तो यूनिट आप तीन प्रकार की दे सकते हैं, डे मतलब डी, मंथ मतलब एम और ईयर मतलब वाई। यहां पर हमने इसके कुछ एग्जाम्पल भी लिए हैं, जैसे कि हमें डेट का डिफरेंस कैलकुलेट करना है। 1 जनवरी 2021 हमारी स्टार्ट डेट है और 30 अगस्त 2021 हमारी एंड डेट है। यहां पर हमें डिफरेंस देखना है मंथ में, यहां पर हमें डिफरेंस देखना है ईयर में और यहां पर हमें डिफरेंस देखना है Days में। तो यह Function एक बार में एक ही यूनिट पर वर्क करेगा। या तो आप मंथ में डिफरेंस को देख सकते हो, या आप ईयर में डिफरेंस को देख सकते हो, या आप नंबर ऑफ Days में डिफरेंस को देख सकते हो। तो यदि आपके पास excel में कोई दो डेट हैं और दोनों डेट के बीच का जो डिफरेंस है वह आप मंथ में, ईयर में या डे में कैलकुलेट करना चाहते हैं तो आप datedif function का यूज कर सकते हैं। यह Function दो डेट के बीच का जो डिफरेंस होता है उसको मंथ वाइज या ईयर वाइज या फिर Days वाइज शो करता है। अभी हमने datedif function का इंट्रोडक्शन समझा, इसका सिंटैक्स समझा। अब चलते हैं excel की वर्कशीट पर और इस Function को प्रैक्टिकल एग्जाम्पल से समझते हैं।
तो अब हम अपनी excel की वर्कशीट में आ गए हैं, जहां पर हम datedif function को प्रैक्टिकल एग्जाम्पल से समझने वाले हैं। हमारे पास दो डेट हैं, एक स्टूडेंट की एडमिशन डेट है और एक कोर्स कंप्लीट होने की डेट है। स्टूडेंट ने हमारे पास जिस दिन एडमिशन लिया था वो डेट हमारे पास है और स्टूडेंट का कोर्स जिस डेट पर कंप्लीट हुआ वह डेट भी हमारे पास है। हम इन दोनों डेट पर datedif function का यूज करके देखने वाले हैं, जिसमें हम पहले कॉलम में नंबर ऑफ Days में डिफरेंस देखेंगे, सेकंड कॉलम में हम मंथ में डिफरेंस देखेंगे और थर्ड कॉलम में हम ईयर में डिफरेंस देखेंगे। तो आपको जहां पर भी जिस सेल में भी datedif function का यूज करना है वहां अपने कर्सर को प्लेस करें, इक्वल सिंबल को टाइप करें। हमारा जो फंक्शन है उसका नाम है datedif, ब्रैकेट को ओपन करें। पहला आर्गुमेंट हमें देना होता है स्टार्ट डेट, तो स्टार्ट डेट हमारी रखी हुई है डी नाइन सेल में, कामा टाइप करेंगे आप। सेकंड जो डेट होती है वह होती है एंड डेट, तो एंड डेट हमारी रखी हुई है ई नाइन सेल में। इसके बाद आपको यूनिट देनी होती है, तो यहां पर हम जो डिफरेंस है वह नंबर ऑफ Days में कैलकुलेट करने वाले हैं। तो हमने इक्वल लगाया, datedif function को टाइप किया, ब्रैकेट में तीन वैल्यू दी है, तीन पैरामीटर दिए हैं, स्टार्ट डेट, एंड डेट और यूनिट दी है हमने Days, मतलब हमें दिनों में अंतर पता करना है। एंटर की को प्रेस करें तो आप देख सकते हैं जो पहला आउटपुट हमें मिला वह क्या मिला, 29 Days, क्योंकि हमने यहां पर 1 अगस्त 2021 स्टार्ट डेट दी है और 30 अगस्त 2021 एंड डेट दी है, तो इसने हमें दोनों डेट के बीच का जो डिफरेंस है वह नंबर ऑफ Days में कैलकुलेट करके दे दिया है। यदि हम इस फॉर्मूले को नीचे ड्रैग कर देते हैं तो हमें सभी सेल में जो डेट रखी गई है इनका डिफरेंस नंबर ऑफ Days में रिटर्न करके दिया जाता है। अभी हमने datedif function को Days पर यूज किया, अब हम इसको मंथ वाइज यूज करते हैं। तो हम इक्वल लगाएंगे, datedif function को टाइप करेंगे। इसमें हमें पहला आर्गुमेंट देना होता है स्टार्ट डेट, दूसरा आर्गुमेंट देना होता है एंड डेट और तीसरा आर्गुमेंट होती है यूनिट। तो हमें यहां पर अब यूनिट देनी है एम, एम मतलब मंथ। तो अब हम जो डिफरेंस चेक करना चाहते हैं वह मंथ में चेक करना चाहते हैं। एंटर की को प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं पहला आउटपुट क्या मिला हमें, जीरो, क्योंकि अगस्त में ही स्टूडेंट ने एडमिशन लिया और अगस्त में ही उसका कोर्स क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। तो यहां पर मंथ में तो कोई डिफरेंस ही नहीं है, एक भी मंथ का डिफरेंस नहीं है। लेकिन यदि आप इस फॉर्मूले को नीचे ड्रैग करते हैं तो आप देख सकते हैं यहां पर कुछ सेवन मंथ का डिफरेंस है, यहां पर एट मंथ का डिफरेंस है। इसी प्रकार से जो भी मंथ का डिफरेंस डेट में होता है यह फंक्शन रिटर्न करता है। अब हम इस फंक्शन को ईयर यूनिट पर यूज करने वाले हैं, तो इक्वल को टाइप करेंगे, datedif function को टाइप करेंगे, हमारी जो स्टार्ट डेट है उसका सेल एड्रेस देंगे, हमारी जो एंड डेट है उसका सेल एड्रेस देंगे और यूनिट में हम दे देंगे यहाँ पर ईयर। अब हमें ईयर का डिफरेंस कैलकुलेट करना है। एंटर की को प्रेस करेंगे तो जो पहली डेट है इसमें तो एक मंथ का भी डिफरेंस नहीं है, तो ईयर का वैसे भी नहीं हो सकता है, जीरो ईयर डिफरेंस आया। हम इसको नीचे ड्रैग करते हैं तो आप देख सकते हैं हमारे तीन स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका कोर्स सेम ईयर में कंप्लीट हो गया, उनका कोर्स एक साल तक नहीं चला। लेकिन कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जिनके कोर्स कंप्लीट होने में वन ईयर का या टू ईयर का डिफरेंस है। तो यदि आपके पास दो डेट हैं और दोनों डेट के बीच का जो डिफरेंस है वह दिनों में, महीनों में या सालों में यदि आप चेक करना चाहते हैं तो आप datedif function का यूज कर सकते हैं। यह आपको कई तरीके से यूज करने की सर्विस प्रोवाइड करता है। आप जैसे अभी हमने स्टूडेंट के कोर्स पर अप्लाई किया, आप किसी एम्प्लॉय की ज्वाइनिंग और उसकी जो रिटायरमेंट की डेट है उसको कैलकुलेट कर सकते हैं। आपने कोई प्रोजेक्ट लिया था, प्रोजेक्ट किस दिन लिया, प्रोजेक्ट किस दिन कंप्लीट हुआ, कंपेयर कर सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं। तो datedif function का कई तरीके से उपयोग किया जा सकता है। आप इस फंक्शन को प्रैक्टिकली यूज करके देखें। आपका कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।